नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे capital gain टैक्स का, और वो भी सिर्फ long term capital gain का, जिसको चेंज किया गया है Budget 2024 में, इसलिए ये वीडियो बनाने की ज़रूरत लगी। लोगों की अलग-अलग वीडियो देखी, आपको मेरी वीडियो में सबसे अलग कुछ मिलेगा, बस वीडियो को एंड तक देखिए। इस टैक्स को लंबा डिस्क्राइब करने की वजह, मुद्दे की बात करता हूं मैं। Long term capital gain पहले 20% लगता था, जो अब कम करके 12.5% लगेगा। एक्चुअल में ये परसेंटेज में तो कम कर दिया गया, बट इसको कैलकुलेशन करने की प्रक्रिया को बदल दिया गया। इन्फ्लेशन, महंगाई की वजह से प्राइस बढ़ता है प्रॉपर्टी का, एक्चुअल में वो प्रॉफिट नहीं होता है, रुपए की वैल्यू गिर जाती है। जो प्रॉपर्टी 5 वर्ष पहले 20 लाख की ली, आज वो 50 लाख की मिलती है। तो आज जो 50 लाख रुपए हैं उनकी वैल्यू 5 वर्ष पहले सिर्फ 20 लाख की ही थी। इन शॉर्ट, इंडेक्सेशन खत्म कर दिया गया है। अब selling price less buying price equal to profit, इस पर आपको 12.5% टैक्स देना पड़ेगा। इस टैक्स को पे करने वाले बहुत कम लोग होते हैं। रीजन, प्रॉफिट को रीइन्वेस्ट कर करके टैक्स बचा लिया जाता है। इस टैक्स को लेकर इतना शोर या विरोध क्यों हो रहा है? इसका रीजन है इंडेक्सेशन को हटाना, जो कि वाकई में गलत है। महंगाई बढ़ने से रेट बढ़ना प्रॉफिट नहीं है, शायद बजट बनाने वालों को ये पता नहीं था। इससे टैक्स पर बहुत फ़र्क नहीं पड़ रहा है। मतलब दोनों में अगर कैलकुलेशन करते हैं हम कि इंडेक्सेशन और विदाउट इंडेक्सेशन के अगर आप प्रॉफिट देखेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है। इसको देखने के लिए आप अलग-अलग लोगों की वीडियो देख सकते हैं, कैलकुलेशन देख सकते हैं। ध्रुव राठी की वीडियो देखी जा सकती है, उन्होंने बहुत अच्छी कैलकुलेशन करके बताई है। बट मैं इस कैलकुलेशन की बात नहीं करूँगा, हम बात करते हैं कि सरकार की कि आखिर ऐसा क्यों किया उन्होंने, इसके पीछे क्या रीज़न है, क्या वजह है जिसकी वजह से इनको ये डिसीजन लेना पड़ा, ये मैं डिस्कस करूंगा आपसे। स्टॉक पहला है रीजन, स्टॉक मार्केट बहुत तेज़ी से ऊपर जा रहा है, इन्वेस्टर्स उधर शिफ्ट हो गए हैं, मार्केट क्रैश ना हो जाए इस डर से। दूसरा, इन इन्वेस्टर्स को रोकना और इनको बैंकिंग सेक्टर्स की तरफ शिफ्ट कर देना, उनको मूव कर देना ताकि वो बैंकिंग सेक्टर में आए, मूव करें। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रॉपर्टी मार्केट बहुत हाई हो रहा है, इसकी रेट इतने बढ़ चुके हैं कि आम आदमी की पकड़ से बहुत बाहर निकल चुकी है प्रॉपर्टी।
तो प्रॉपर्टी में भी जो इन्वेस्टर्स हैं तो बैंकिंग सिस्टम में इनको भी शिफ्ट करना चाहते हैं, ये एक रीजन। तो दो रीजन ये हो गए। तीसरा रीजन, जिन लोगों ने प्रॉपर्टी कैश देकर खरीदी और रजिस्ट्री कम प्राइस पर करा ली, अब सरकार उस कैश पेमेंट पर भी टैक्स लेगी, क्योंकि अब वो आपका प्रॉफिट बन जाएगा जैसे ही आप प्रॉपर्टी सेल करेंगे अपनी। इकोनॉमी के लिए बैंकिंग सेक्टर रीढ़ की हड्डी होता हड्डी होता है, ये चौथा रीजन है। बैंकिंग सेक्टर्स के इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देना भी एक रीजन है। बैंक्स में कैश फ्लो कम हो रहा है प्रॉपर्टी और स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट की वजह से, इसलिए ये दोनों सेक्टर से इन्वेस्टर्स को शिफ्ट करना है बैंकिंग सेक्टर की तरफ से। ऐसा सब चीज़ों को आपको देख करके फील आएगा। अब हम बात करते हैं, क्या लोग प्रॉपर्टी सेल करना बंद कर देंगे? नहीं, प्रॉफिट को कैश में लेना चाहेंगे, प्रॉपर्टी में ही री इन्वेस्ट कर देंगे प्रॉफिट को। रिजल्ट मार्केट में कैश फ्लो बढ़ेगा, प्रॉपर्टी का इन्वेस्टर प्रॉपर्टी से बाहर नहीं निकलेगा। सरकार का सोचना गलत हो गया। नेक्स्ट, प्रॉपर्टी के प्राइस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? एक प्रॉपर्टी ऑनर अपनी प्रॉपर्टी सेल करके पुराने टैक्सेशन के अकॉर्डिंग 15 लाख टैक्स पे करता, बट न्यू टैक्स रूल के अकॉर्डिंग अगर उसे 20 लाख टैक्स पे करना पड़ रहा है तो वो ये या तो प्रॉफिट को कैश में लेगा या फिर अगर हम कहें, परंतु कैश लेन देन में समस्या है, ये मुश्किल टास्क है, टेंशन बहुत बढ़ सकती है। सेलर अपनी प्रॉपर्टी को 5 लाख रुपए ज़्यादा में सेल करेगा ताकि बढ़ा हुआ टैक्स वो बायर से वसूल कर सके। तो ओवरऑल प्रॉपर्टी के रेट्स और बढ़ जाएंगे। सरकार का सोचना व्यर्थ हो गया कि प्रॉपर्टी के प्राइस को वो नीचे लाने के ये, लिए ये कोशिश की जा रही है। अब हम बात करते हैं न्यू इन्वेस्टर्स की। अगर हम न्यू इन्वेस्टर्स की बात करें तो नए इन्वेस्टर्स को इस वजह से प्रॉपर्टी से दूर किया जा सकता है, प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने से इनको दूर रखा जा सकता है, जिसका इफेक्ट लॉन्ग पीरियड में दिखेगा कि प्रॉपर्टी में इन्वेस्टर्स कुछ कम हुए हैं, इसकी उम्मीद की जा सकती है। बट 100% ऐसा होगा इसकी गारंटी नहीं है, लेकिन कुछ इन्वेस्टर्स जरूर कम हो जाएंगे क्योंकि उन्हें टैक्स ज़्यादा देना पड़ेगा अब प्रॉपर्टी पर। इसलिए न्यू टैक्स पॉलिसी का प्रॉपर्टी बायर्स पर क्या इफेक्ट होगा? नए बायर्स प्रॉपर्टी को 100% वाइट में खरीदना पसंद करेंगे, जिसकी वजह से प्रॉपर्टी थोड़ा महंगा खरीदेंगे। बढ़ा हुआ टैक्स की टैक्स भी बायर्स की जेब से ही जाएगा, ये बायर्स समझ लें, क्योंकि ये टैक्स सेलर नहीं पे करना चाहेंगे क्योंकि उन्होंने पैसे लगा रखे हैं। तो जब आप खरीदना चाहेंगे तो आपको वो पैसे देने ही पड़ेंगे। फ्रेंड्स, तो ये आपने मेरी वीडियो देखी न्यू टैक्स की कि क्या नए बजट में आया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना, कमेंट्स करना, शेयर करना ना भूलना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि इसी टाइप की वीडियो आप देख सकें। Thank you very much for watching the video.